हमारे जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं, यानी उच्चतम न्यायालय के जो मुख्य न्यायाधीश हैं, जो भारत के चीफ जस्टिस हैं, एन वी रमन्ना साहब, इन्होंने क्या कहा है? इन्होंने कहा है कि इन्होंने केंद्र सरकार के सामने एक प्रस्ताव रखा है कि भारत में एक National Judicial Infrastructure Authority की स्थापना की जाए। यानी भारत के मुख्य न्यायाधीश या chief justice of India Ramana sir ने यह कहा है कि भारत में NJIAI, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में NJIAI बोल रहे हैं और फुल फॉर्म उसका क्या है, National Judicial Infrastructure Authority of India की स्थापना की जाए। तो चलिए समझते हैं कि इसके मायने हैं क्या और ये NJIAI होगा क्या। तो अगर हम सबसे पहले बात करें कि ये NJIAI है क्या, यानी National Judicial Infrastructure Authority of India, तो बेसिकली ये एक सेंट्रल एजेंसी होगी, केंद्रीय संस्था होगी। फिर बता रहा हूं कि NJIAI क्या है। NJIAI एक केंद्रीय संस्था होगी और वो क्यों होगी? ताकि जो आप सबऑर्डिनेट कोर्ट्स देखते हो, अधीनस्थ न्यायालय देखते हो, उन पर उनमें जो भी बजटिंग से रिलेटेड मामले हैं, जो भी उनके आय व्यय से संबंधित मामले हैं, साथ ही जो भी वहां पर इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है या इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए ज़रूरी मामले हैं, उनकी देखरेख करेगी कौन? NJIAI। फिर बता रहा हूं कि NJIAI क्या है। NJIAI बेसिकली सबऑर्डिनेट कोर्ट्स या अधीनस्थ न्यायालयों में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए एक स्पेशलाइज्ड एजेंसी होगी, जो सेंट्रल एजेंसी होगी, केंद्रीय एजेंसी के तौर पर काम करेगी। अगर आप सब ने कभी नालसा पढ़ा होगा, जिसे हम National Legal Services Authority कहते हैं, तो नालसा में बेसिकली क्या होता है, केंद्रीय स्तर पर एक अथॉरिटी होगी, फिर राज्य के स्तर पर एक अथॉरिटीज होंगी, राज्य सरकार की अथॉरिटीज होंगी। नालसा की स्थापना भारतीय संविधान के आर्टिकल 39 ए की पूर्ति के लिए की गई है, जहां पर लिखा गया है कि राज्य सभी व्यक्तियों को समान न्याय और निशुल्क विधिक सहायता यानी फ्री लीगल एडवाइस प्रदान करेगा। यानी भारत के संविधान में जब आप डीपीएसपी में या राज्य के नीति निर्देशक तत्व को देखोगे तो वहां पर एक आर्टिकल मिलेगा और आर्टिकल कहता है 39 ए, उसमें लिखा है कि राज्य की ये जिम्मेदारी है कि अगर कोई वीकर सेक्शन, जो कि बहुत पिछड़ा हुआ कोई समुदाय है, और वो किसी भी प्रकार से उसको कुछ भी होता है और वो वकील नहीं हायर कर पाता है या उसको किसी भी प्रकार की लीगल सहायता की ज़रूरत होती है, तो राज्य का ये दायित्व है कि वो उस व्यक्ति को फ्री लीगल एडवाइस या निशुल्क विधिक सहायता उपलब्ध कराए। अब जो ये आर्टिकल 39 ए की पूर्ति के लिए क्या हुआ कि नालसा की स्थापना की गई, यानी National Legal Services Authority. इसमें एक केंद्रीय स्तर पर है नालसा, फिर राज्य के स्तर पर आपको इसी प्रकार की अथॉरिटीज मिलेंगी।
सेम वैसे ही हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने अभी NJIAI के लिए बोला है, यानी National Judicial Infrastructure Authority of India के लिए, जिसमें NJIAI केंद्रीय स्तर पर होगी, फिर प्रत्येक राज्य में स्टेट जुडिशियल Infrastructure Authority होगी। सेम वैसे ही जैसे नालसा है वैसे ही NJIAI भी होगी। अब NJIAI का काम क्या होगा? तो NJIAI का काम होगा कि जो भी सब ऑर्डिनेट्स कोर्ट्स हैं, अधीनस्थ न्यायालय जो भी हैं, उनके जो बजटिंग से रिलेटेड जो भी मामले हैं या फिर वहाँ पर जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है, आधारभूत संरचना की कमी है, उसकी प्राप्ति की जाए या उसकी पूर्ति की जाए, वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड किया जाए या डेवलप किया जाए। अब एक इंपॉर्टेंट मुद्दा आता है कि सब ऑर्डिनेट कोर्ट्स क्या होते हैं। तो देखिए, हाई कोर्ट के अधीन या हाई कोर्ट के अधीनस्थ जितने भी न्यायालय होते हैं उन सभी को एक टर्म में हम सब ऑर्डिनेट कोर्ट्स या अधीनस्थ न्यायालय कहते हैं। जैसे हम अगर भारत में जुडिशियल सिस्टम देखें तो सबसे ऊपर हमको दिखता है सुप्रीम कोर्ट, फिर हाई कोर्ट, फिर डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट, और फिर ये डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट भी छोटे-छोटे कुछ कोर्ट्स में डिवाइड होता है। तो हाई कोर्ट के नीचे के जितने भी कोर्ट होते हैं उनको सबऑर्डिनेट कोर्ट्स या अधीनस्थ न्यायालय कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि ये हाई कोर्ट के अधीन काम करते हैं, इसलिए हम इनको अधीनस्थ न्यायालय या सबऑर्डिनेट कोर्ट्स कहते हैं। तो पहली चीज आपको ये समझ में आई होगी। अब बात ये आती है कि ये जो NJIAI की स्थापना हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया साहब ने कहा है, ये NJIAI करेगी क्या, किस प्रकार का कोर्ट में इंफ्रास्ट्रक्चर होता है जिसके डेवलपमेंट के लिए काम करेगी। तो एक छोटा सा एक रिपोर्ट में एक आंकड़ा आया है, इसको समझने का प्रयास करिए। देखिए, कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड मामले हैं। कहा जाता है कि हमारी जो जुडिशियल ऑफिसर्स हैं, यानी हम अगर देखें सबऑर्डिनेट कोर्ट्स हैं, तो वहां पर अगर आप देखोगे कि कितने जुडिशियल ऑफिसर हैं या न्यायिक व्यक्ति हैं जो न्याय करते हैं, उनकी संख्या है 24,280। यानी जो भी जुडिशियल ऑफिसर्स हैं, न्यायाधीश हैं, उनकी कुल संख्या है जिला स्तर पर जिला न्यायालय के अंतर्गत या जिसे हम सबऑर्डिनेट कोर्ट्स कहते हैं उनके अंतर्गत 24,280। अब 24,280 जुडिशियल ऑफिसर्स हैं, लेकिन अगर आप कोर्ट हॉल की संख्या देखो तो मात्र 20,143 है। यानी यहाँ पर आप देख रहे हो कि कोर्ट के हॉल ऑफिसर से कम है, 20,143 हैं। जिसमें सबसे एक आश्चर्यजनक बात यह है कि इस 20,143 हॉल में 620 हॉल रेंट पर लिए गए हैं। तो ये एक बहुत बड़ी समस्या है, इंफ्रास्ट्रक्चर प्रॉब्लम। इंफ्रास्ट्रक्चर क्या होता है? किसी भी कार्य को संचालित करने के लिए, या मैं कहूँ कि ठीक ढंग से संचालित करने के लिए जो बेसिक नीड्स होती हैं उन सबको हम इंफ्रास्ट्रक्चर कहते हैं। जैसे अगर हम कोर्ट की बात करें तो कोर्ट में टेबल चाहिए, फिर कटघरा चाहिए, हॉल चाहिए, सबसे मेन तो हॉल हो गया। फिर जो जज साहब बैठेंगे, जो न्यायाधीश बैठेंगे, जो जुडिशियल ऑफिसर बैठेगा, उसको एक लैपटॉप चाहिए, इंटरनेट चाहिए, पानी चाहिए। फिर आप देखोगे कि कोर्ट के अंदर लेडीज टॉयलेट और सेपरेट जेंट्स टॉयलेट का होना भी ज़रूरी है। तो ये सारी चीज़ें इंफ्रास्ट्रक्चर के अंतर्गत आती हैं, पहली चीज़। साथ ही साथ एक आंकड़ा आप और देखिए तो कह रहा है 26% of courts complexes do not have separate ladies toilets. 26% Court ऐसे हैं जिसमें सेपरेट लेडीज टॉयलेट नहीं है। And 16% do not have toilets for gents. और 16% ऐसे भी कॉम्प्लेक्स हैं या कोर्ट कॉम्प्लेक्स हैं जहां पर जेंट्स टॉयलेट ही नहीं है। तो आप समझ सकते हो कितनी समस्या है। साथ ही साथ एक और थोड़ा सा, केवल 5% कोर्ट्स ऐसे हैं जिनके पास जो फर्स्ट एड मेडिकल फैसिलिटीज होती हैं वो हैं। यानी अगर छोटी मोटी किसी को कोर्ट कॉम्प्लेक्स में या कोर्ट परिसर में समस्या आ जाए तो केवल 5% ऐसे हैं यहाँ पर छोटी मोटी जो मेडिकल फैसिलिटीज उपलब्ध हैं। साथ ही साथ आप देखोगे कि 27% have a computer on जजेस dais with video conferencing facilities. केवल 27% कोर्ट हॉल ऐसे हैं जहां पर जज साहब बैठते हैं तो उनके सामने कंप्यूटर रखा होता है, नेट होता है, ताकि वो अगर कोई मामला उठ गया तो फटाक से सर्च मारकर केस की कार्यवाही को आगे बढ़ाएं। अगर इंटरनेट नहीं होगा, डेस्कटॉप नहीं होगा, तो कोई गंभीर मामला उठ गया तो फिर जज साहब क्या करते हैं कि कुछ दिन का वक्त कहते हैं कि अगली सुनवाई इस दिन को होगी, और फिर वो छानते हैं कि जो तथ्य सामने आए हैं वो सत्य हैं या नहीं, घर जाकर या अपने जो भी वो करेंगे अपने बाद में काम उसके अंतर्गत। तो ये कहा जा रहा है कि केवल 27% के पास, जज के पास उनके डाइस पर या मेज पर कंप्यूटर है, और जिसमें सबसे बड़ी समस्या क्या है कि वीडियो कॉन्फ्रेंस वहीं पर होती है। वही सारी चीज़ें ये भी लिखी हैं कि प्यूरिफाइड ड्रिंकिंग वाटर फैसिलिटी नहीं है, बेसिक मेडिकल फैसिलिटीज़ नहीं है। तो ये सारी समस्याएं हैं। यही है कोर्ट का इंफ्रास्ट्रक्चर। तो इसीलिए भारत के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया या मुख्य न्यायाधीश सी वी रमन्ना साहब ने कहा कि इसके लिए एक सेपरेट स्पेशलाइज्ड अथॉरिटी NJIAI बनाई जाए ताकि वो काम करे सब ऑर्डिनेट्स कोर्ट्स में इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड। इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। साथ ही साथ जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं, इन्होंने कहा कि ये जो NJIAI नामक संस्था होगी ये सुप्रीम कोर्ट के अंतर्गत काम करेगी। यानी ज़्यादातर आप संस्थाओं को देखते हो, जैसे अगर हम अभी मैंने एग्जांपल दिया नालसा का, NATIONALLEGALSERVICEAUTHORITY की बात हमने की, तो वो मिनिस्ट्री ऑफ लॉ के अंतर्गत आती है या विधि मंत्रालय के अंतर्गत आती है। लेकिन रमन्ना साहब ने कहा कि NJIAI सुप्रीम कोर्ट के अंतर्गत आनी चाहिए ताकि बेहतर ढंग से कोर्ट का काम है तो कोर्ट के अंतर्गत आए ताकि बेहतर ढंग से काम हो सके। अगला मामला ये आता है कि ये जो NJIAI होगी ये किस प्रकार की सिफारिशें कर सकती है।
तो पहली चीज रमन्ना साहब ने यह भी कहा कि ये जो NJIAI बनाई जाएगी, जो सबऑर्डिनेट कोर्ट्स में इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट करेगी, ये बेसिकली सबऑर्डिनेट कोर्ट्स में कोई बड़ा पॉलिसी चेंज नहीं करेगी। सबऑर्डिनेट कोर्ट में जो पॉलिसी चेंज की जिम्मेदारी है वो हाई कोर्ट पर अभी भी बनी रहेगी कि हाई कोर्ट उनका सुपरविजन करे, हाई कोर्ट उनको समय समय पर निर्देश देता रहे। जो भी बड़ा पॉलिसी चेंज करना हो वो पहले की तरह हाई कोर्ट के समाप समीप ही सकती है, पास सकती है, वो नहीं करेगी। बेसिकली ये करेगी क्या कि जो कोर्ट्स हैं, सबऑर्डिनेट्स कोर्ट्स हैं, उनको ग्रास रूट लेवल पर या जमीनी स्तर पर इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स के माध्यम से मजबूती प्रदान करेगी। तो NJIAI उनकी जो बेसिक कोई बड़ा पॉलिसी चेंज नहीं करेगी, बल्कि जमीनी स्तर पर उसको मजबूत करने का प्रयास करेगी। अब बात आती है कि इस NJIAI का या National Judicial Infrastructure Authority of India, साथ ही साथ स्टेट जुडिशियल Infrastructure Authority के मेंबर्स कौन-कौन से होंगे। तो सबसे पहले हम बात कर ले अगर NJIAI की, तो जो केंद्र स्तर पर एक संस्था बनाई जाएगी उसमें कुछ हाई कोर्ट्स के जो राज्य स्तर पर हाई कोर्ट्स होती हैं उनके जजेस होंगे, साथ ही साथ कुछ सेंट्रल गवर्नमेंट के ऑफिशियल्स होंगे। क्यों? क्योंकि जो भी इस प्रकार की सब ऑर्डिनेट कोर्ट्स या अधीनस्थ न्यायालय की आधारभूत संरचना के विकास के लिए प्रोजेक्ट होते हैं, बेसिकली ये सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम या केंद्र प्रायोजित योजना के अंतर्गत आते हैं। अब बात आती है कि केंद्र प्रायोजित योजना क्या होती है। केंद्र सरकार की जो योजनाएं होती हैं वो दो प्रकार की होती हैं। एक होती है सेंट्रल सेक्टर स्कीम, दूसरी होती है सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम। जो सेंट्रल सेक्टर स्कीम होती है, जिसे हम हिंदी में केंद्रीय क्षेत्र की योजना बोलते हैं, इसमें 100% फंडिंग केंद्र सरकार के द्वारा की जाती है। जो सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम होती है वहां पर केंद्र और राज्य मिलकर योजना की फाइनेंसिंग करते हैं। जैसे एक एग्जांपल मैं दूं, 60-40, 60% व्यय जो किसी योजना के लिए होगा वो केंद्र सरकार करेगी और 40% व्यय राज्य सरकार वहन करेगी। तो बेसिकली अगर आप देखोगे कि अगर हम इसके मेंबर्स देखें तो कुछ हाई कोर्ट्स के जजेस NJIAI के मेंबर होंगे, प्लस सेंट्रल गवर्नमेंट के ऑफिशियल। तो चूंकि जो सब ऑर्डिनेट्स कोर्ट्स के डेवलपमेंट के लिए जो भी स्कीम्स होती हैं वो सेंट्रल स्पॉन्सर्ड होती हैं, मतलब केंद्र और राज्य दोनों उसका वित्त पोषण करते हैं, फाइनेंसिंग करते हैं, इसलिए केंद्र सरकार के ऑफिशियल को इसमें शामिल किया गया है ताकि कम से कम केंद्र खर्चा कर रहा है तो उसको ये भी पता चलता रहे कि उसका पैसा किस ढंग से खर्चा हो रहा है या कैसे खर्चा हो रहा है, उचित ढंग से खर्चा हो रहा है या नहीं।
अब जो राज्य के स्तर पर स्टेट जुडिशियल इंफ्रास्ट्रक्चर अथॉरिटी होगी, अगर हम उसके मेंबर की बात करें तो वहां पर chief justice of high court होगा। मतलब chief justice of high court का मतलब कि उस राज्य की जो भी उच्च न्यायालय होगा उसके चीफ जस्टिस इसके मेंबर होंगे, प्लस इसी हाई कोर्ट से एक नॉमिनेट जज होगा, यानी एक जज को नॉमिनेट किया जाएगा। प्लस कहा जा रहा है लगभग पांच डिस्ट्रिक्ट जजेस होंगे इसमें शामिल, प्लस राज्य सरकार के कुछ ऑफिशियल्स शामिल होंगे। तो बेसिकली केंद्रीय स्तर पर और जो राज्य स्तर पर इंफ्रास्ट्रक्चर अथॉरिटीज होंगी वो क्या करेंगी, एक प्रकार का कॉपरेशन करेंगी ताकि सब ऑर्डिनेट कोर्ट्स या अधीनस्थ न्यायालयों में इंफ्रास्ट्रक्चर की जो भी कमी है, चाहे वो हॉल से रिलेटेड हो या कॉम्प्लेक्स से रिलेटेड हो या फिर कंप्यूटर ना हो या सेपरेट आप देखोगे लाइब्रेरी ना हो या जो भी समस्याएं हैं इंफ्रास्ट्रक्चर से लेकर, उनकी पूर्ति की जाए। अब बात आती है कि इसकी ज़रूरत क्या थी। अंतिम में अगर हम एक नज़र डालें तो देखिए सबसे मेन ज़रूरत थी कि जो फंड है उनको मैनेज करना। जैसे मैं कह रहा हूँ कि सब ऑर्डिनेट कोर्ट्स में जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट होता है वो बेसिकली केंद्र प्रायोजित योजना या सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम के अंतर्गत होता है, जिसमें केंद्र और राज्य मिलकर फाइनेंसिंग करते हैं। समस्या ये आ रही है कि केंद्र तो अपना हिस्सा दे देते हैं लेकिन राज्य अपना हिस्सा देते नहीं है, तो बहुत ज़्यादा बेहतर ढंग से इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट सब ऑर्डिनेट कोर्ट्स में होता नहीं है। दूसरी एक बड़ी प्रॉब्लम ये आती है कि जो राज्य हैं वो जो केंद्र से पैसा आता है इस स्कीम के अंतर्गत वो अन्य विभिन्न योजनाओं में खर्चा कर देते हैं। जैसे आया था कोर्ट के इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए, राज्यों ने उसके माध्यम से रोड्स बनवा दी, तो ये एक बड़ी समस्या थी। साथ ही साथ आप देखोगे सेकंड जो हम इंपॉर्टेंट पॉइंट समझ सकते हैं कि कोर्ट में लगातार केसेस की संख्या बढ़ रही है, इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत है। अगर हम दुनिया के कई देशों का एग्जाम्पल लें तो वहाँ पर एक मिलियन या दस लाख पर लगभग आप देखोगे कि पचास से सत्तर जजेस मिलते हैं। अगर हम भारत की बात करें तो भारत में दस लाख पर मात्र बीस जजेस मिलते हैं। तो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रॉब्लम, भारत में हॉल नहीं है, केसेस की संख्या या केस लोड लगातार जो हमारी जुडिशरी है उस पर बढ़ रहा है। तो अगर हम इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करेंगे, बड़े-बड़े हॉल बनाएंगे, उन पे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड कराएंगे, कंप्यूटर देंगे, इंटरनेट देंगे, तो केसेस जल्दी सॉल्व होंगे, इंटरनेट के माध्यम से समय कम लगेगा और हम अधिक से अधिक केसेस को सॉल्व करेंगे, यानी हमारी जुडिशरी अधिक से अधिक केसेस को सॉल्व करेगी। इससे फ़ायदा क्या होगा कि जो भारत में जुडिशरी के ऊपर बहुत ज़्यादा केस लोड है, जिसको सबसे पहले जिसकी ओर इशारा किया था सनी देओल साहब ने दामिनी मूवी में तारीख पे तारीख, वो समस्या समाप्त हो जाएगी। तो ये एक बहुत बड़ा मामला है। तीसरी सबसे इंपॉर्टेंट ही चीज़ क्या है कि एक स्पेशलाइज्ड अथॉरिटी होगी, यानी जो सब ऑर्डिनेट्स कोर्ट्स हैं या अधीनस्थ न्यायालय हैं वहां पर जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट होता है वो बेसिकली एड हॉक आधार पर या कोई स्पेशलाइज तरीके से नहीं होता है। थोड़ा बहुत काम हुआ करवा लिया किसी से या किसी कॉन्ट्रैक्ट देकर करवा लिया तो बेहतर ढंग से क्रियान्वयन हो नहीं पाता है। जब स्पेशलाइज्ड एजेंसी होगी तो इसका बेहतर ढंग से क्रियान्वयन होगा, फंड की बेहतर ढंग से निगरानी होगी और जो हमारी सबऑर्डिनेट्स कोर्ट्स हैं वहां पर इंफ्रास्ट्रक्चर की किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी।